अज़के हमारी मुवी यह एक thriller Korean मुवी है इसका नाम Innocent Love और है 2014 की है अब बीना किसी तरीके मुवी explain करना start करते हैं मुवी start होती है और हमारा main character जिसका नाम है June इसको हम देख सकते हैं June एक स्कूल में gym teacher है यहाँ फर्स सीन में वो students को swimming करना सिखा रहा है इसी सीन से हमें ये भी पता चलता है कि उसकी स्कूल की बहुत सारी लड़कियों को उस पर crush है इसमेंसे एक लड़की का नाम यंग है यंग जून को बहुत पसंद करती है और उसका अटेंशन पाने के लिए श्विंग पूल पर सबसे उची जगा पर चड़ जाती है वहाँ से जम मारती है सब उसके लिए वरी करते अगर वहाँ से वो जम मारे की तो इंजोर हो सकती है पर वो किसी का पर नहीं सुनती और जम मारतेती है उसे फिर जून बचाता है उसे ये बहुत ही अच्छा लगता है इसके बाद नेकसिन में हमें जून की वाइफ दिखाई जाती है वो प्रेगनेंट है और नए घर में अभी मूविन कर चुके है एक दिन जून सबको टॉजबॉल सिखा रहा था इसी प्लेग्राउन बर यंग भी थी उसने यंग की तरफ बॉल फेका पर वो उसे अपने आपको टस नहीं होने दे रही थी ऐसा बहुत बार हुआ तो जून ने बहुत जोर से उसे वो पॉल मारा इसे वो इंजोड हो गे तो उसा फरस्ट एट कराने के लिए उसे स्कूल में लेकर गया जून कहता है इतना फास्ट पॉल आ रहा था तभी तुम उसे कैच करना चाहती थी क्या तुम डरती नहीं तुम्हारे फिंगरस वेकरा फ्रेक्चर हो जाएंगे यंग बोलती है मैं किसी भी चीज से नहीं डरती है वो जून से बुछती है तुम की इस चीज से डरती हो और उसे गले लगा लेती है वो फिर अब वहाँ से चला जाता है निकसिन में हम देखते है कि जून अपनी वाइफ के साथ फैमिली डिनर पर आया हुआ है यह उसकी वाइफ की फैमिली के साथ डिनर है इनकी conversation से हमें पता चलता है जून का नया घर भी उसके father-in-law नहीं उन्हें गिफ्ट किया था इस डिनर पर हम उसे uncomfortable देख सकते हैं एक दिन जून grocery shop में था वह उसे यंग फिर से मिली यंग को strawberry milk चाहिए था तो इसके पैसे उसने जून को ही देने के लिए कहे वो उसके पास आकर कहती है तुम पहले rugby player हुआ करते थे मुझे भी rugby बहुत पसंद है जून कहता है अगर तुमें खेलना है तो तुमें female team में में डाल सकता हो इसके बाद next in में हम directly देख सकते हैं कि जून rugby खेल रहा है उसे cheer करने के लिए यंग वहाँ आई हुई है उसे female team में नहीं जाना था उसे सिर्फ जून को खेलते होई देखना था जून के फ्रेंज जब है नोटिस करते है तो उसे चिडाते है कि वो तो बहुत ब्यूटिफुल है और उसके कोई फ्रेंड हो तो उसके साथ हमें भी set कर देना जून इन पर गुसा होता है और खहता है ऐसी सोच मत रखो ऐसा कुछ भी नहीं है ये गेम खेलने के लिए यंग जून के साथ ही आई हुई थी गेम खत्म होने के बाद हो थोड़ी दिर में गाड़ी में ही सो गए जून अब उसे ट्रॉक करने वाला है यंग का सीट बेल ब अगले दिन स्कूल में पानी के साथ सब लड़किया खेल रही थी इसमें यंग भी थी और इसे जून देख रहा था कोई देर बाद जब सब लड़किया चली गए तो इस टैप के पास जून आया यंग की हैर क्लिप वहां उसे मिली ये क्लिप उसने अपने कपड़ों में ह रख दी थी उसे वाशिंग के लिए दे दिया है उसे बात में याद आया कि उसकी वाइफ ने एक कपड़े वाश कर डाले होंगे वह स्पीन को धून रहा था पर उसकी वाइफ ने ऑडरीडी से ठून लिया था उसके हैर्स में एक लिप थी वाइफ को लगा कि ये पीन वो बहुत ही खुश होती है रात में हम देखते है जुन और उसकी वाइफ जब इंटिमेट होते है तभी भी जुन यंग के बारे में ही सोच रहा था एक दिन जुन को स्कूल में लेट हो गया और बाहर पारी स्टार्ट हो गई थी वो ज़रा बाहर निकला तो वहाँ यंग भी थी उससे कहती है एक बार बारिश खतम हो जाए उसके बाद में चली जाओंगी जुन और यंग फिर बारिश खतम होने का वेट करते हैं जुन लोडिस करता है कि यंग यहाँ भी स्ट्रॉबेरी मिल्की पी रही है उससे पूछता है कि तुम हमेशा स्ट्रॉबेरी मिल्की क्यों पीती रहती है यंग कहती है जब मुझे एक फ्लेवर पसनाता है तो उसे मैं हमेशा कंटिनू करती हूं इस सिंसे हम देख सकते है यंग को एक चीज पसना आगे तो उससे वो अपसेस्ट हो जाती है यंग को थन लग रहे थी तो जुन अपना जैकेट उसे ओफर करता है अंदर जाकर यंग ये जैकेट पहनने का ट्राइक करती है पर इसकी चेन उसे ट्रॉबल देती है जुन से भुछती है प्लीज अंदर आकर मुझे हेल्प करो जुन को पहले सही नहीं लगता पर वो अंदर फिर चला जाता है जैकेट की चेन लगाते वक्त यंग की बॉड़ी को नोटिस करता है वो उसे अब किस करने वाला था पर उसे गलत लगा तो आगे चला गया अचानक से जोर की बिजली करके यंग डर गे और उसने जुन को गले लगा लिया इसके बाद वो किस करने लग गया अचानक से गाट की आवाज उने आए वो सब क्लासरूम्स चेक कर रहा था ये दोनों वही छुप गया यंग कुछ आवाज ना करे इसलिए जुन ने उसका मूँ बन कर दिया यंग का दम घुट रहा था गाट चले जाने के बाद जुन ने जब यंग को देखा तो बेहुश थी जुन बहुत ही डर गया उसने यंग को उठाने की कोशिश की पर वो उठने ही रही थी बहुत देर हो चुकी थी और जनरेली जुन घर पहुच आता था तो उसकी वाइफ उसे देखने के लिए स्कूल में भोज गई गाट के साथ वो उसे ठोण रही थी तो जुन भी बाहर निकलाया वो कुछ कर ने पाया और यंग को वैसे ही छोड़कर घर चला गया रात में एस्कूज लेकर वो यंग को फिर से ढूणने के लिए पहुचता है यहाँ पर यंग उसे नहीं दिखती वाव उसका फॉन पड़ा हुआ है जो रख लेता है अगले दिन सब स्टूड़न्ट से पुछता है यह यंग का है पर किसी को भी पता नहीं होता पुरी स्कूल ढूणता है तो एक जगा पर यंग उसे मिली जाती है वो बहुत ही वरेड था कि यंग के साथ क्या हुआ यंग उसे पुछती है कि तुम कहा चले गई थे जून कहता है तुम्हें देखने के लिए मैं वापस आया था पर तुम वहाँ से चली गई थी उससे रिक्वेस्ट करता है हमारे बीच जो भी हुआ प्रीस हमारे बीच ही उसे रहने दो किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए यंग भी इसके लिए मान जाती है जो भी सब जून और यंग के बीच में हुआ था तो ये सब यंग स्कूल के ब्लॉग में लिख डालती है स्कूल की सब लड़किया देखकर हस रही थी और टीचर को भी पता चल गया प्रिंसिपल ने यंग को मिलने के लिए बुला है उसे पूछा कि तुमने ये सब क्यों लिखा क्या तुम्हारे साथ सचूल में ऐसा कुछ हुआ था यंग जून को ट्रवल में नहीं लाना चाहती इसलिए कहती है कि ये सब इमेजनरी था बहुत सारे टीचर्स ने जून और यंग को एक साथ देखा है प्रिंसिपल को शक जाता है कि शायद ये सब सही हो सकता है वो जून को बोलाता है और वार्निंग देता है कि अब तुमें बहुती सीधी सीधी रहना है तुमारी और किसी स्टुडेंट की कोई भी रूमर फेल ली नहीं चाहिए अगर ऐसा हुआ तो वो ट्रवल में आ सकता है इस इंसिधन के बाद जून यंग को इगनोर करना स्टार्ट करता है उसके सब मैसेज़ेस वो इगनोर करता है एक बार वो अपने फ्रेंड्स के साथ बार में आया हुआ था अपने फ्रेंड को कहता है कि मुझे मेरी जॉब पसंद नहीं आती है जैसे हमें जून का पैगराउन पता है को एक रगभी प्लेयर था उसे उसमें ही करियर करना था उसका फ्रेंड उसे समझाता है कि तुम्हारी wife वो pregnant है तुम्हें बहुत सारे पेसों की ज़रूरत पड़ेगी तुम अपना job नहीं छोड़ सकते हैं फ्रेंड की बातों से हमें ये भी पता चलता है कि जून की wife pregnant हो गई थी इसलिए उन्होंने शादी की है जून के बारे में ये बहुत ही important information बन जाती है वो rugby player बनना चाता था उसकी girlfriend pregnant हो गई तो उससे उससे शादी करनी पड़ी एक stable job लेना पड़ा वो अपनी life से खुश नहीं है रात में ये जून के घर पर भी call करती है उससे कहती है कि मैं तुम्हें miss करती हो जून इसके लिए भी कोई answer नहीं देता स्कूल में उसके लिए वो gift भेश दिये पर जून इसे टेस्विन में डाल देता है एक दिन जून स्कूल से घर आया वाइफ उसके लिए अच्छा सा डिनर बना रही थी वाइफ ने कहा कि तुम्हारे लिए एक surprise है उनके बच्चे के लिए वाइफ ने पूरी room paint वेगरा कर लिए वाइफ जून से यह थी है यंग के पैरस आज घर पर नहीं है तो हमारे साथ ही वो आज रात रहेगी जून इसके लिए कुछ कहे भी नहीं पाता डिनर टेवल के नीचे से यंग जून के साथ फ्लर्ट करती है आप में जून और उसकी वाइफ बात करते है जून की व होना यह बहुत ही नॉर्मल है आधी रात में यंग जून के कमरे में आ गए उसे बाहर लेकर गए उसके साथ वो इंटिमेट होना चाती थी जून इसके लिए मना करता है पर वो मानती नहीं जून कुछ भी ट्राय करे पर यंग उसका पीछा नहीं छोड़ने वाली एक दिन अलमोज जून को किस किया इससे यंग बहुत ही गुसा होती है यह जो लड़की थी इसे शावर में कोई जाकू मार कर चला जाता है स्कूल फिर इस लड़की को हस्पिटल में एडमिट करते है जून और उसकी फ्रेंड जिसका नाम ही यून यह दोनों फिर बात करते है जू जून उसके घर उसे छोड़ने के लिए यह सब देखकर जून की फ्रेंड पर वाइव गुसा होगे एक्चुल में जून और उसकी फ्रेंड पहले रिलेशन्शिप में थे रात में जून को छोड़ने घर पर आए यह उसे अच्छा नहीं लगता गहती है कि लोग बाते बन पहले मना करती है तुस देखने के लिए देती है यंघ उससे पूछती है कि हम जून से कितना प्यार करती हो क्या तुम उसके लिए अपना खुद का पैर तोड़कर दे सकते हो यहाँ पर यंग के हात में कटर है के ति यह प्र Д testimonie कि तूम तोड सकती हो ये सब देखकर अब वाइफ को लगता है कि ये ज़रा serious matter है एक दिन जुन स्कूल में यंग से बात करता है वो कहता है मेरे वाइफ पर में cheat नहीं कर सकता अब ये सब वो burn करना चाहता है यंग कहती है कि तुम डरो मत उसे कुछ भी पता नहीं चलेगा जुन फिर पिर मान निरा यंग उसे फिर ब्लैकमेल करती है यति है अगर तुम मुझसे नहीं मिलना चाहते है तुसे पता चले या ना चले इससे क्या फरक पड़ेगा यानि कि इंडायकली उसे कहती है कि वो उसकी वाइफ को बता देगी जुन स्ट्रॉंगली चाहता है कि ये सब बन हो जाए वो स्कूल छोड़कर फ्रीलाइंसिंग कोच भी बन सकता है इन सब चीजों के बारे में अपनी वाइफ को गहता है उसकी वाइफ उसे समझाती है यह थी है अगर तुम फ्रीलाइंसिंग जॉब करोगे तो सही से अर्निंग नहीं होगी हमारी फैमिली के लिए हमें एक स्टेड़ी इंकम चाहिए उससे कहती है कि तुम अपनी जॉब नहीं छोड़ सकते है एक दिन यंग फिर से कोचिंग के लिए जुन के वाइफ के पास आई वाइफ नॉन्वेज कुक कर रही थी इसके स्मेल से यंग इरिटेट होके और उसने उल्टी कर दी वाइफ से कहती है कि मैं प्रेगनेंट हूँ इसे वाइफ को बहुत शौक लगता है उसे पहले ही जुन और यंग पर शक था रात में वा जुन का पीछा करती है जुन यंग के बिल्डिंग में ही पहुच गया उसे फिर कन्फरम हो जाता है कि यंग जुन की वज़े से ही प्रेगनेंट है जुन यंग को समझाने के लिए गया था वो से कहता है प्लीज मुझे माफ कर दो मेरी वाइफ को मैं नहीं छोड़ सकता यंग जुन से कहती है अगर तुमारी वाइफ नहीं होती तो कितना अच्छा होता नेक्स्ट ए यंग जुन के वाइफ के साथ उनकी वीडिंग फोटोस देख रही थी वाइफ से कहती है तुमारी ये रिंग मुझे हद कड़ियों की तरह लगती है इन फोटो में भी जुन को किसी की पैर की जुरुत है इस तरह से वो लग रहा है यंग ने वाइफ को एपसनली कहा था वाइफ भी चिट गए उसने कहा कि जुन सिर्फ तुमें यूज कर रहा है तुम दोनों की बीच एक रियल रिलेशन्शिप नहीं है वो तुमें यूज करेगा और उसके बाद छोड़ भी देगा यंग कुछ बोल पाए इसके पहले उसे चक्कर आगे एक्च्वल में जुन की वाइफ ने उसके ड्रिंग में कुछ मिला कर उसे बेहोश कर दिया उसने फिर जुन की फ्रेंड को कॉल लगया उससे कहा कि तुम जुन से बहुत प्यार करती थी उसका और मेरा फ्योचर ये सही हो इसलिए मैं सब करना चाहती हो उसे जून के फ्रेंड से help चाहिए ये दोनों फिर यंग को डॉक्टर के पास लेकर आती है उसका वो illegal abortion करवाने वाली है डॉक्टर यंग को चेक करते है और कहते है यंग beginner नहीं है वो तो कभी किसी के साथ intimate भी नहीं हुई है ये सून कर जून की वाइफ को शौक लगता है यंग सब कुछ imagine कर रही थी वाइफ ये यंग को फिर से घर लेकर आती है यंग को चप होच आता है तो गहती है कि मुझे बहुत बुरा सपना आया वो अपने पेट को देखती है उसे लगता है कि उसके imaginary बेबी का abortion हो चुका है वो बहुत disturb हो जाती है वो फिर वाइफ को मारने लगती है एक दूसरे को मार ही रही थी तब ही जून वहाँ पोच गया इनकी fight उसने रोकी इस fight की वएजे से यंग की वाइफ का water प्रोक हुआ उसे वो जल्दी से hospital ले जाता है यह delivery premature थी पर बेबी की health को कोई भी problem नहीं आया एकसिन में हम देख सकते है कि जून की friend यंग को घर छोड़ने के लिए जा रही थी है यंग उसे गहती है मुझे बहुत बुरा सपना आया था इस सपने में तुम भी थी यंग के पास एक कटर था इस कटर से ही जून की friend को उसने मार डाला पेस्टे hospital में आकर वो जून का बेबी अपने साथ लेकर चली गए जून और उसकी वाइफ को जब यह पता चला तो बहुत disturb हो गए सब जगा ढूनने लग गए वाइफ को फिर यंग का कॉल आता है वो कहती कि बेबी उसके पास है और वाइफ से वो अकेल ही मिलना चाती है जून को बता कर वाइफ जल्दी से वहाँ से चली जाती है जून भी पीछे से उसका पीछा कर रहा था यंग अपनी बिल्दिंग की वोटर टैंग के पास थी वाइफ आकर उससे पूछती है कि मेरा बेबी कहा है यंग उससे यह थी है जितना प्यार में जून को कर सकती हो उतना तुम कभी भी नहीं कर सकती है वो उसे पॉइंट आउट करती है इस वाइफ को तैंग में है बेबी को तुमने के लिए वाइफ इस वाइफ इस वाइफ में जम करती है कि में उससे अच्छी वाइफ बन सकती हो जून मानता नहीं यंग फिर जून की वाइफ कहा है उसे बता देती है जुन जाकर अपनी वाइफ को बचा लेता है जुन ने यंग को चूज नहीं किया यह वो बियर नहीं कर पाए अब वो सुसाइड करने वाली थी वो टेरेस की एज पर खड़ी है यह जुन ने देखा जुन से कहता है प्लीज नीचे उतर जाओ इस बारे में हम बात कर सकते है यंग सुनती नहीं और जाम मारती है जुन जल्दी से उसका हाथ पकड़ लेता है कहता है कि जल्दी से उपर आ जाओ यंग उपर आने का ट्राय नहीं कर रही कहती है कि जब तुम मेरे साथ थे तुमारा भी दिल धड़क रहा था उसे बोचती है कि हमारे बीच की रिलेशन्शिप आखिर क्या थी वो अब जीना नहीं जाती स्लोली स्लोली जून का भी हाथ सटकता जाता है यंग नीचे गिर कर मर जाती है जून अपनी वाइफ को कह रहा था यंग को बचाने के लिए उसके वो हेल्प करें पर वाइफ नहीं मानी अब हम देखते हैं जून उसकी वाइफ और उसका बेबी यह सब एक साथ तो रहते हैं पर जून बहुत ही दुखी है वो यंग को याद करकर बहुत रोता है आज का वीडियो हम यही खतम करते हैं